नमस्कार मित्रों, Hindikunj डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम बात करने चल रहे हैं सारा आकाश उपन्यास के मुन्नी के बारे में। सारा आकाश उपन्यास में मुन्नी एक संवेदनशील व दुखी पात्र है। वह पति द्वारा परित्यक्ता होकर भी और असहाय और अबला बन जाती है। वह समर से दो वर्ष छोटी है। वह एक ऐसी अभागी लड़की है जिसके भाग्य रेखा में केवल दुख, प्रताड़ना, अपमान और पीड़ा लिखा हुआ है। पति द्वारा वह जो यातना पाती है वह असाधारण है, फिर भी वह चुपचाप सहन करती रहती है। उसके पिता ठाकुर साहब ने सोलह सत्रह वर्ष की आयु में ही उसकी शादी कर दी। ससुराल में जाते ही उसे असह्य यातना सहनी पड़ती है। उसके दुर्भाग्यपूर्ण जीवन के संबंध में समर कुछ इस प्रकार संकेत देता है। ससुराल से मुन्नी के बड़े ही करुणापूर्ण खत आते, यहाँ आती बिलख बिलख कर रोती। सास और पति मिलकर जो जो अत्याचार करते उन्हें वह किसी से कह भी तो नहीं पाती थी। नौकरानी की तरह अपनी और अपनी रखैल की सेवा करवाता और दो दो तीन तीन दिन तक खाना नहीं मिलता था और न, न जाने कितने अत्याचार सहने पड़ते। मुन्नी तो बतलाती ही नहीं थी। रात भर इनकी दोनों हथेलियों पर खाट के पाए रखकर इसके कुढ़ाने और जलाने को अपनी आनंद क्रीड़ा के प्रदर्शन किए जाते और एक दिन सारे शरीर पर कई बेतों के फूल फूले हुए निशान लेकर मुन्नी सुबह सुबह हमारे यहाँ आ गई। इतना बड़ा अत्याचार वह मूक भाव से सहती रही। वह पति के विरुद्ध कभी कुछ नहीं कहती, अंदर ही अंदर घुटती रहती थी। उसकी दशा मूक निरीह गाय जैसी रहती थी। जिस समय उसके पिताजी उसकी विदाई करते तो वह कहती, बाबूजी तुम मुझे जहर देकर अपने हाथों से मार डालो, मेरा गला घोंट दो, पर मुझे वहां मत भेजो, मैं मर जाऊंगी। और सचमुच एक दिन वह मार डाली जाती है। उसकी सहनशीलता और मूक पीड़ा के संबंध में अन्यत्र लिखा गया है। मुन्नी तो पता नहीं कुछ बोल सोचती भी या नहीं, अधिक से अधिक चुप और तटस्थ रहना उसका स्वभाव बन गया था। मुन्नी पीड़ित है, अतः वह प्रभा की पीड़ा को जानती है। वह समर और प्रभा के बीच अच्छा संबंध चाहती है। विदाई के समय जाते जाते वह कहती, भैया भाभी से बोलना, उन्होंने कुछ भी नहीं किया है, वह निर्दोष है। तो मुन्नी एक ऐसा चरित्र बनकर आता है जो कि भाग्यहीन है, दुखशीला है और नारी यातना और शोषण का प्रतीक है। इतना बड़ा अत्याचार वह मूक भाव से सहन करती रहती है और अपने पति के विरुद्ध अपने मायके में कुछ नहीं कहती है। मुन्नी की पीड़ा हमारे हजारों लाखों मध्यवर्गीय नारियों ने झेला है। इस पीड़ा की चिंता यह मानव समाज कभी नहीं कर सकता। समाज की अनगिनत मुन्नी ऐसी नारियां वसंत की मादक अनुभूति पाने के पूर्व भी डाल में मुरझा जाती हैं। जिस समय मुन्नी के पिता उसके विदाई करते हैं वह कहती है, बाबूजी तुम मुझ, मुझे मत भेजो, मैं मर जाऊंगी। और सचमुच वह मार डाली जाती है।
नारी यातना के लिए उत्तरदायी समाज में दो महत्वपूर्ण कारण हैं और वह है दहेज प्रथा और बहुविवाह। मुन्नी दोनों ही परिस्थितियों का शिकार बन जाती है। पिता के द्वारा दिए गए दहेज को ससुराल वालों ने पर्याप्त नहीं माना। दहेज के लिए उसे यातनाएं दी गई। मुन्नी के पति ने अपनी वासना की तृप्ति के लिए रखैल रख लिया था। मुन्नी को वह मात्र शारीरिक आघात देकर ही प्रताड़ित नहीं करता था, अपितु मुन्नी के सामने ही रखैल के साथ रंगले रंग रेलियां मनाकर वह उसे मानसिक रूप से प्रताड़ित करता था। यातनाओं को सहते सहते एक दिन संसार से वह चली गई। मुन्नी का चरित्र आज के संक्रमणशील, धन लोलुप मध्यवर्गीय समाज में हमारी उन बहनों का दुर्भाग्यशाली चरित्र है जो पिता की गरीबी के कारण दिए गए कम दहेज के कारण अकाल मृत्यु को प्राप्त कर जाती हैं और समाज उसे मूक भाव से, चुपचाप से दर्शक बनकर देखता और भूल जाता है। मुन्नी का जीवन हमारे मन को झकझोर देता है और एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था के विरुद्ध क्रांति का भाव मन को भर देता है। तो यही होता है कि मुन्नी का चरित्र एक दुखदाई और पीड़ाशील लड़की का चरित्र है और हमारे यहाँ हजारों लाखों मध्यवर्गीय नारियों ने इस पीड़ा को भोगा है। धन्यवाद।